हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल आज मैं आप सब के लिए लेकर के आई हूँ यूपी बिहार की फेमस गुलगुले की रेसिपी पर एक ट्विस्ट के साथ तो चलिए स्टार्ट करते हैं गुलगुला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहां तेड़ कटोरी गेहू का सब्सक्राइब करते हैं मैं इसी कटोरी के माप से सारे इंग्रीडेंट्स लूंगी अब इसमें हम हाफ कटोरी सूजी एड़ करेंगे और फिर हाफ कटोरी नारियल का बुरादा इसमें एड़ करेंगे इसके बाद अब मैं इसमें half teaspoon इलाइची और half tablespoon soft का powder एड़ करूँगी मैंने यहाँ soft और इलाइची को बस crush किया है उसका powder नहीं बनाया अब मैं इसमें एक कटोरी चीनी एड़ करूँगी और फिर half teaspoon baking powder एड़ करें अब मैं सेम कटोरी से इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी एड़ करूँगी और इसे mix करूँगी इतने mixer में मैंने यहाँ दो कटोरी के जितने पानी इस्तमाल किया है अगर आपको मेरे recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को subscribe जरूर करें देखिए हमारा mixture तयार हो गया है तो अब हम इसे ढब करके दो से तिन गंटे के लिए रख देंगे दो गंटे हो चुके हैं तो देखिए अब हमारा batter अच्छा से फूल गया है इसे एक बार हलका सा mix करें और फिर अब हम इसमें दो टेबल स्पून टूटी फूटी एड़ करेंगे और एक टेबल स्पून सफ़ेद तिल एड़ करके अच्छा से mix करेंगे अब हमारा batter fry होने के लिए तयार है फ्राइ करने के लिए मैंने अल्रेडी तेल को गरम होने रख दिया था तो अब बैटर के चोटे-चोटे balls बना करके हम तेल में डारेंगे और इसे low flame पर पकाएंगे ध्यान रखे की गैस की फ्लेम हाई नह रहें वरना हमारे गुलगुले उपर से crisp हो जाएंगे और अंदर से कच्छे ही रह जाएंगे तो इसे low flame पर आराम से fry करें इसमें कम से कम 12-15 मिनिट लगेगा आपको इसे चारो साइट से अच्छे से स्टर करते हुए फ्राई करें अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आये तो मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और बाजू में दिये गए बैल आइकन को भी जरूर दबाएं जिससे आपको मेरी आने वाली सभी रेसिपीस की नोटिफिकेशन मिलती रहें देखिए हमारे गुलगुले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इने प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह सारे गुलगुलों को फ्राई कर लेंगे देखिए हमारे गुलगुले फ्राई हो चुके हैं तो अब मैं इने आपको तोड़ करके दिखाती हूँ देखिए हमारे गुलगुले कितने सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप इसे अपने घर पर भी ज़रूर ट्राई करें और साथ ही अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद दाए तो इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें थैंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो